नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. धनतेरस के दिन चुपचाप करना होगा आपको ये धन प्राप्ति का टोटका, यानी ऐसे समय में कीजिएगा जब कोई रोके नहीं टोके नहीं, इस बात का ध्यान रखिएगा। देखिए, इस बार धनतेरस शुक्रवार के दिन है और धनतेरस के दिन माता लक्ष्मी कुबेर के साथ धन्वंतरी जी की हम पूजा करते हैं, ये तो आप सबको पता है। और धनतेरस को और भी खास बनाने के लिए हम कुछ ऐसे उपाय बताएंगे जो जीवन के धन संबंधी समस्या दूर करेगा और घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहेगी। और ये टोटका पूरी तरह सात्विक है, ये तांत्रिक उपाय नहीं है। देखिए, धनतेरस के दिन वैसे तो हम बहुत तरीके से माँ को मनाते हैं, लेकिन आज हम आपको कुछ अलग जरा हट के चीज़ें बताएंगे। जैसे कि धनतेरस के दिन गोमती चक्र, गोमती चक्र का विशेष महत्व है और धनतेरस के दिन पांच गोमती चक्र लीजिए। अब गोमती चक्र के ऊपर अगर आपके घर में केसर है तो थोड़े से पानी में भिगोकर उस जो कलरफुल पानी है उससे, या फिर चंदन है तो चंदन से गोमती चक्र पर श्रीं ह्रीं श्रीं ऐसा आप लिखिए। देखिए सामने स्क्रीन पर देखिए, बस बिल्कुल वैसा ही पांचों गोमती चक्र पर आप लिख दें। अब जब आप लक्ष्मी जी का पूजन करेंगे तब उन्हें वहाँ पे रखें और माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जप कीजिएगा। समझ में ना आए कुछ तो ओम श्रीं श्रियै नमः इस मंत्र का जप करें और या आप चाहें तो कनक धारा स्तोत्र का पाठ भी कर सकते हैं। इसके बाद इस गोमती चक्र को आप लाल कपड़े में बांधकर अपने धन वाले स्थान पर रखें। हमारा ज्योतिष कहता है कि धन आपकी कभी घटेगी नहीं। अब हम आपको बताएंगे इस धनतेरस के दिन आपको एक और उपाय करेंगे क्या। धनतेरस के शाम होने के बाद आप तेरह दिया एक थाली लें, उस थाली में तेरह दीपक रखें, सरसों के तेल डालने हैं। अब इस दीपक जला लें। अब वहाँ पर थाली में ही तेरह कौड़ी भी रखें। जब आधी रात हो जाए, दीपक तो उस समय तो बुझ ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब आधी रात हो जाए तब इन तेरह कौड़ियों को उठाकर घर के किसी कोने में आप चाहें तो सभी गाड़ दें। और ऐसा करते समय कोई रोके टोके नहीं, इस बात का ध्यान दीजिएगा। अगर आपके मान लेते हैं आप फ्लैट में रहते हैं या आपके घर में नहीं है कहीं गाड़ने का स्थान, तब ऐसे में इस सभी को आप लाल रंग के कपड़े में बांधकर कहीं भी अंधेरे कोने में छिपा दें। देखिएगा धन आने लगेगा, धन की बरकत खत्म जो होने लगेगी, जो तमाम परेशानियां थी, दरिद्रता थी, वो दूर हो जाएगी। वैसे तो इस दिन एक और उपाय किए जाते हैं और उस उपाय को में आपको करना क्या है, जैसे कि लौंग। अब लौंग का तो बहुत विशेष उपाय हमने इस पर एक वीडियो भी बनाया है, आप देख सकते हैं धनतेरस से संबंधित, लेकिन आज हम आपको बता देते हैं फिर से।
सिर्फ एक उपाय ही बताएंगे, करेंगे क्या? देखिए, धनतेरस, चतुर्दशी और दीपावली तीन दिन तक रोज लगातार माँ लक्ष्मी को दो लौंग अर्पित करें। और ये लौंग बिल्कुल सही सलामत रहना चाहिए, टूटा फूटा हुआ नहीं होना चाहिए। और ये आप धनतेरस के दिन शाम में अर्पित करें और रोज़ सुबह नहाने के बाद या फिर रोज़ शाम में आप अर्पित कर सकते हैं माँ लक्ष्मी को। अब ये जो छः लौंग जमा हो जाएंगे तीन दिनों में, इन सबको लाल कपड़े में बांधकर वहीं पूजा स्थान पर ही रहने दें। यकीन मानिए धन की परेशानी हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। ये दीपावली का खास उपाय है। ये जो तीन दिन चलने वाला, वैसे तो पाँच दिन चलने वाला ये व्रत है, पर्व है, लेकिन इस दिन में किया जाए तो जीवन पर्यंत आपका जो किस्मत है वो साथ देता है। तो इस दिन चावल के भी उपाय किए जाते हैं, आपको तो पता ही है। चावल मतलब अक्षत जो टूटा हुआ नहीं है, और माँ लक्ष्मी साक्षात चावल ही, धान जो कहते हैं धान, वही तो है। तो धनतेरस के रात में माँ लक्ष्मी को 21 चावल के दाने लाल कपड़े पहले रखें तस्वीर के सामने, जब आप पूजा करेंगे माँ लक्ष्मी, कुबेर जी और धन धनवंतरी जी की, इस आप लाल कपड़ा रखें, इसके ऊपर 21 दाने चावल आपको रखने हैं। लेकिन ये चावल ऐसे नहीं रखना है, ओम श्रीं श्रिय नमः इस मंत्र का एक बार जप करें, एक चावल रखें, फिर ओम श्रीं श्रिय नमः बोलते जाएं, एक एक चावल उठाते जाएं और फिर उस लाल कपड़े में रखें। अब सभी अक्षत को एक साथ उसमें रख जब हो जाता है तब माँ लक्ष्मी के सामने ही उसे अच्छे से बांध लें और लक्ष्मी जी कुबेर जी के पूजन करने के बाद उस चावल को आप उठाकर अपने धन के स्थान पर रखें। आप चाहें तो दीपावली तक वहीं पर रहने दें, फिर उठाकर रख दें। यकीन मानिए धन आने लगेगा। धनतेरस से लेकर भैया दूज तक अगर आप माँ लक्ष्मी को सच में मनाना चाहते हैं तो एक उपाय करें। करेंगे क्या? पीली कौड़ी। हमने आपको इसके इसके बेनिफिट पहले भी बताए हैं। आपको पीली कौड़ी लेने हैं ग्यारह, ये जो सामने स्क्रीन पे है ना, ग्यारह पीली कौड़ियाँ लें। अब लाल रंग के कपड़े पर रखें और बैठकर श्री सुक्तम का पाठ करें या फिर मोबाइल में आप ऑडियो ही चलाकर सुन लें प्रेम पूर्वक। इसके बाद इन सभी को आप लाल कपड़े में बांधकर धन वाले स्थान पर रखें। जीवन पर्यंत धन आता रहेगा और जीवन में धन की कमी कभी नहीं रहेगी। इस बार तो दिवाली 27 अक्टूबर को है और इस यहाँ से महालक्ष्मी वर्ष भी प्रारंभ होगा। तो इस दिन ग्रह नक्षत्र जो है पूरे स्थिति जो है पूरे साल का आपका भविष्यवाणी निकाला जाता है इस इसी दिन से। तो हम फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। हम आगे आपको बताएंगे कि किन किन राशियों के लिए पूरा साल कैसा रहेगा। तो हर हर महादेव, फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।